इन दिस वीडियो, I am going to share with you all the lifetime worldwide box office collection of Bollywood film खुदा कसम दोस्तो मुवी खुदा कसम, जो रिलीस हुई थी 26 November 2010 को ये एक Bollywood action drama movie है जिसको 5 में से 2 star की rating दे गई थी फिल्म के director और writer है केसी बोकाडिया, अगर मैं इसके producer की बात करूँ तो वो हैं अमित बोकाडिया अब बात करते कास्ट की, फिल्म के अंदर सनी दियोल, तब्बू, फरीदा जलाल, गोविंद नाम दियो, आशिश विध्यारती, मुकेश रिशी और सदाशिव अमरापूरकर ये सारे इसमें lead role में और supporting role में नसर आई थे, लेकिन इनके अलावा भी फिल्म के अंदर काफ़ी सारे कास्ट, supporting role में नसर आई थी, बतारिक के फिल्म खुदा कसम, ये movie clash हुई थी, इमरान खान और दिपिका पादुकोन के फिल्म break के बाद movie के साथ, movie का नाम था break के बाद, बतारिक के फिल्म खुदा कसम, इसका जो title है खुदा कसम, इसका title इसस एक करोट 51 लाक रुपे का, वन करोट 51 लाक का, इंडिया का life time जो gross collection ता, gross collection जिसमें tax include हो जाता है, वो है 2 करोट 7 लाक, 2 करोट 7 लाक का, रही बाद budget तो, फिल्म का budget ता 9 करोट, अब 9 करोट के budget के हिसाब से, फिल्म का जो इंडिया का lifetime net collection था, 1 करोट 51 लाक का, यानि कि net collection budget से काफी जाधा कम था, फिल्म को net collection की वज़े से box office पर, बहुत ही भारी नुकसान का सामना करना पड़ा, यानि कि फिल्म को loss हुआ, और loss की वज़े से, फिल्म को box office पर सामना करना पड़ा, flop का, यानि कि disaster का, यानि कि फिल्म खुदा कसम, इसकी जो official verdict है, worldwide वो है disaster की, यान अभी बाद इसके गानों की इतफ फिल्म के गानों की एल्बम में total तीन गाने थे, गानों को compose क्या था आदेश शिरवास्तव जी ने, और गान के चु लिरिक्स होते हैं, वो लिखे थे मजरुहू सुल्तान पूरी जी ने, तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ, इस वीडियो में तब तक के लिए जै हिंदु